हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को। आज के इस वीडियो में दोस्तों मैं आप सभी से बात करने वाला हूं हमारे उधमपुर श्रीनगर Baramulla rail link या फिर USBRL project के रिगार्डिंग एक नई अपडेट को लेकर के, या फिर हम लोग यूं कहें कि आप लोगों के पूछे जाने वाले सवाल के ऊपर एक रिप्लाई रहने वाला है ये, क्योंकि आप में से कुछ लोग इस सर्टेन मुद्दे के ऊपर काफ़ी ज़्यादा कमेंट कर रहे हैं और इंस्टाग्राम के ऊपर भी डीएम आ रहे हैं। तो अभी से लगभग सत्तर दिन पहले दोस्तों हमारी भारतीय रेलवे जो है एक हंड्रेड डेज का MASTER PLAN लेकर के आई थी इस katra banihal rail link के एंटायर कंप्लीशन को लेकर के। बताया ऐसा जा रहा था कि फोर्थ ऑफ जून से इस प्लान को एग्जीक्यूट कर दिया जाएगा हमारे रेलवे नेटवर्क के अंदर और इस प्लान के अंडर में ही ये प्रोजेक्ट कंप्लीट हो जाएगा। तो करंट बेसिस पे हम लोग जानने वाले हैं कि एक्चुअली ये प्लान जो है एग्जीक्यूट कर पा रही है रेलवे, क्या इस प्लान के अकॉर्डिंगली ही सभी चीज़ें हो रही है, और हम लोग ये जानने वाले हैं कि क्या 100 डेज का ये जो MASTER PLAN है इसे ही हम लोग डेडलाइन कंसीडर कर सकते हैं या फिर नहीं। आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं। चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को। तो देखिए दोस्तों, करंट बेसिस पे अगर हम लोग जानने की कोशिश करें कि कितना समय हो चुका है इस प्लान को एग्जीक्यूट करे हुए, तो देखिए दोस्तों फोर्थ ऑफ जून यानी कि इलेक्शन के रिजल्ट्स आने के बाद से बताया ऐसा गया था कि इस प्लान को एग्जीक्यूट करा जाएगा। तो करंटली अगर हम लोग देखें एग्जैक्ट 70 डेज का समय हो चुका है अगर आज के दिन से अगर हम लोग देखें, और अभी फिलहाल सिर्फ 30 डेज का समय बचा हुआ है। अब इस रिमेनिंग 30 डेज में क्या कुछ कंप्लीट हुआ है इसके ऊपर बात करते हैं। संगलदान रियासी सेक्शन, जिसे कि आप लोग लंबे समय से सुनते हुए आ रहे हैं, इनॉग्रेट होगा, रेलवे इसके ऊपर कुछ भी क्लैरिफाई नहीं कर रहा है कि कब इनॉग्रेट होगा। तो इस संगलदान रियासी सेक्शन का आप लोगों ने देखा है कि दो बार अब तक सीआरएस इंस्पेक्शन हो चुका है। दोनों बार ही दिनेश चंद देसवाल जी ने इस सेक्शन का दौरा करा है और सीआरएस करा है पूरी तरीके से। कंप्लीट सीआरएस हो चुका है, सेक्शन भी पूरी तरीके से कंप्लीट है बिटवीन संगलदान एंड रियासी। कुछ थोड़े बहुत टेक्निकल लेवल पे जो चीजें हैं वो बची हुई है, जैसा कि आपने जैसा कि अपनी कुछ रिसेंट वीडियो के अंदर भी मैंने आप सभी को बताया। तो आप लोग देख सकते हैं कि संगलदान रियासी सेक्शन भी 15 अगस्त तक इनॉग्रेट नहीं हो पाया, आज फोर्टीन ऑफ अगस्त है। और अगर हम लोग बात करें कि tunnel t1 में कितना कुछ बचा हुआ है, तो tunnel t1 के ऊपर भी अपडेट मैं आप सभी से कल ही के दिन शेयर कर चुका हूँ। tunnel t1 में भी स्टिल अभी मोर देन 70 मीटर्स बेंचिंग का काम स्टिल अभी बचा हुआ है, क्योंकि जुलाई मंथ में हमें ये पता चला था कि जो बेंचिंग का काम है वो ऑन एन एवरेज 1.5 मीटर्स भी नहीं बल्कि सिर्फ 1 मीटर्स पर डे के अकॉर्डिंगली यहाँ पर बेंचिंग का वर्क चल रहा है। तो हम लोग ये मान करके चल सकते हैं कि अभी स्टिल 70 मीटर्स बेंचिंग का काम बचा हुआ है। आप लोग कैसे भी कैलकुलेट कर लीजिए, 70 मीटर्स बचा ही होगा। अगर हाल के दिनों में अपडेट आ जाती है इसके रिगार्डिंग तो आप लोग अच्छी तरीके से जान पाएंगे ऑथेंटिक अपडेट के जरिए कि इसमें 70 मीटर्स एटलीस्ट बेंचिंग का वर्क बचा हुआ है। 325 मीटर्स लाइनिंग का वर्क जुलाई के स्टार्टिंग में बचा हुआ था। तो इसके अकॉर्डिंगली हम लोग ये कह सकते हैं कि लाइनिंग के वर्क को अगर हम लोग 2.5।
मीटर्स भी ऑन एन एवरेज दे देते हैं तो 250 मीटर्स स्टील लाइनिंग का वर्क अभी बचा हुआ होगा, जैसा हम लोग यहाँ पर एक बेसिक सी कैलकुलेशन करके अंदाज़ा लगा सकते हैं। अभी दोस्तों सिर्फ 30 डेज़ का समय बचा हुआ है और जो सेक्शन इनॉग्रेट होने वाला था संगलदान से रियासी के बीच में, वो तक इनॉग्रेट नहीं हो पाया है। वहीं बताया ऐसा जा रहा था कि इस 100 डेज़ के MASTER PLAN में ही कश्मीर टू कन्याकुमारी को कनेक्ट कर दिया जाएगा, यानी कि कटरा से बनिहाल के बीच में डायरेक्ट ट्रेन की सर्विस स्टार्ट कर दी जाएगी। हम लोग कह सकते हैं कि 100 डेज़ का MASTER PLAN भी कंप्लीटली इसकी जो डेडलाइन है वो फेल हो जाएगी। सिर्फ 30 डेज़ का काम नहीं बचा हुआ है। मैं आपको कई बार बता चुका हूँ कि tunnel t1 में अभी बहुत समय लगने वाला है। तो आई होप कि वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी। इस टॉपिक के रिगार्डिंग काफ़ी सारे कमेंट्स आ रहे थे, तो मैंने सोचा कि क्यों ना आप लोगों को एक वीडियो के जरिए रिप्लाई दिया जाए। फिर भी आपकी वीडियो से रिलेटेड जो भी क्वेरीज है कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। चैनल पर नहीं तो चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। आज के इस वीडियो में इतना ही।